क्या कर लेंगे मोहन जी? मोहन जी जानते हैं क्या कहेंगे? मोहन यादव जी तीन बार और करें, मोहन यादव जी, मोहन यादव जी कहेंगे मोदी जी ने शौचालय बनाया है, मोदी जी ने पांच किलो राशन दिया है, मोदी जी ने किसानों को, ये कहने के लिए बनाया ना। प्रधानी जब आपके चचा लड़ते होंगे ना बैकवर्ड सीट पे, तो वो समाजवादियों की सोच है देना।
उत्तर प्रदेश में यादवों का भला हो गया हो ऐसा नहीं हुआ, यादव इंपावर्ड हो गया हो ऐसा नहीं हुआ, सैफई इंपावर्ड हो गया ये सच है।
ये गलत बात है।
सैफई, अरे रुक जाओ भाई, जो बच्चा पच्चीस साल का हुआ उसको लाल बत्ती मिल गई, कोई ना कोई पद मिल गया। अब वो सब यादवों का इंपावरमेंट तो नहीं माना, अगर मानते भी कि सारे पिछड़ों का इंपावरमेंट हुआ तो ऐसी स्थिति नहीं आती।
हेलो नमस्कार दोस्तों, चैनल पर आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज की डिबेट होने वाली है, जो एमपी के नए सीएम हैं वो मोहन यादव हैं। तो ये सारी वोट बैंक को लेकर जो राजनीति विपक्ष करता रहा है, ये उनको एक उल्टा दाव पड़ गया। इसी पर डिबेट चल रही है और डिबेट में सपा प्रवक्ता वही अपने पुराने जातिवाद के तथ्य रखने लगे, लेकिन amitabh agnihotri तो सबके गुरुजी हैं ही इसी लाइन में। amitabh agnihotri ने इनको ऐसा जवाब दिया कि इनकी बोलती बंद हो गई। डिबेट वीडियो बहुत ही देखने लायक और इंटरेस्टिंग होने वाली है। आपसे रिक्वेस्ट है डिबेट वीडियो पूरी देखें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन तो ऑन जरूर कर लें। तो ज़्यादा बात ना करते हुए पहले वीडियो में चलते हैं।
चलो भाई।
मनोज यादव जी, आज की तारीख में एक बड़ी स्थिति कि भारतीय जनता पार्टी ने एक यादव मुख्यमंत्री जिसके नाम के आगे यादव लिखा, गौड़ को इसलिए मैं वो उल्लेख नहीं करता क्योंकि गौड़ खुद संदिग्ध वातावरण बना के चलते थे अपने इर्द गिर्द। वो चाहते थे कि कई लोग ब्राह्मण भी मान लें उनको, वो कहते हाँ हाँ गौड़ है, बोले हाँ गौड़ है, ठीक, इसलिए उनको को ना इधर के रहे ना उधर के रहे। लेकिन ये तो यादव, दुर्गा यादव, शिवपाल यादव, वैसे मोहन यादव, बलराम यादव, वैसे मोहन यादव, ये भाजपा ने पहली बार प्रयोग किया है। तो कुछ सोचा समझा होगा, इतना बड़ा प्रयोग एक राज्य की सबसे बड़ी राजनीतिक कुर्सी अगर कोई पार्टी दे रही है यादव को, तो आपको नहीं लगता इसका कहीं कोई असर होगा या बिल्कुल ब्लैंक जाएगा?
जी बिल्कुल अमिताभ जी, आपने जो बात कही उसका जवाब मैंने अपने पहले वक्तव्य में कहा कि इंडिया अलायंस के पास तीन बादशाह हैं।
जी
अगर उन्होंने अपने गुलाम के एक पत्ते फेंके हैं तो हमारे पास तीन बादशाह। ये बात नरेंद्र मोदी जी को पता है, अमित शाह को भी पता है। मतलब मैं ये जो हमारे साथी बैठे हैं पटेल साहब, इनको नहीं मालूम, उनको मालूम, इसीलिए वो पहले से चले दे रहे हैं अपनी चाल। हम इस बात का इंतजार कर रहे हैं कि इसके अलावा भी और क्या बड़ा करोगे? क्या भूपेंद्र यादव को बना दोगे क्या? सबसे बड़ी कम्युनिटी है तो प्रधानमंत्री का चेहरा बना दोगे क्या वोट लेने के लिए? बना दो और अच्छा रहेगा, यादव पूरा मिल जाए। लेकिन जो बात नावेद शिकोह जी ने कही बिल्कुल सही कही।
जी।
त्रिपुरा का उदाहरण दे दे रहा हूं, असम का उदाहरण दिए दे रहा हूं, उत्तराखंड का उदाहरण दिए दे रहा हूं, गोवा का उदाहरण दिए दे रहा हूं, गुजरात का उदाहरण दिए दे रहा हूं, और कमोबेशी पहले स्थित मध्य प्रदेश में भी ऐसी थी। जब चाहा दिल लगा लिया, जब चाहा तो छोड़ दिया, बेवफा हो गए सनम, वही वाली स्थिति। क्या कर लेंगे मोहन जी? मोहन जी जानते हैं क्या कहेंगे? मोहन यादव जी तीन बार और कह रहे मोहन यादव जी, मोहन यादव जी कहेंगे मोदी जी ने शौचालय बनाया है, मोदी जी ने पांच किलो राशन दिया है, मोदी जी ने किसानों को, ये कहने के लिए बनाया ना। अखिलेश यादव जी की तरह फैसला थोड़े ना ले पाएंगे कि नहीं पिछड़ों के लिए हम अब ये करेंगे, अब हम ये यूनिवर्सिटी बनाएंगे, हम हम education में ये रियायत देंगे, अब हम पिछड़ों के लिए ये काम करेंगे।
जी
नेताजी की तरह राजनीतिक आरक्षण थोड़ी नहीं लागू कर देंगे जब मौका मिलेगा कि पिछड़ों को राजनीतिक आरक्षण दे दो, पिछड़ों को पिछड़ों को नौकरी का आरक्षण दे दो। ये कहते ना पटेल साहब कह रहे क्या किया समाजवादी पार्टी ने। प्रधानी जब आपके चच्चा लड़ते होंगे ना बैकवर्ड सीट पे, तो वो समाजवादियों की सोच है देना है जो लागू करवाई थी हमने। ये मोदी जी की कल्याण सिंह की देन थोड़ी नहीं है। बहुत पिछड़े नेता दिए हैं, मुंडे भी थे वहां पिछड़े महाराष्ट्र में। क्या है कुछ पता है कहाँ गौड़ साहब का परिवार कहाँ है, कौन सा कर, करामात करके गए बताएं कोई? हम तो चाहते हैं गिनाए पिछड़ों के लिए। एक आयोग बनाया है अमिताभ जी, हाथ जोड़ के आपसे कह रहा हूं, आयोग बनाया पिछड़ों का आयोग, राष्ट्रीय आयोग बनाया।
जी
और जानते हो क्या है? दिव्यांग आयोग। मनोज यादव कह रहा है पिछड़ों के दिव्यांग आयोग। उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती की कितनी लड़ाई आपने लड़ी, जब गए तो कहा आपके साथ पिछड़ों अन्याय हो गया, लेकिन बहरी गूंगी अंधी सरकार उनहत्तर हजार अड़सठ हजार के लिए कुछ ना बोली। हमारे मित्र भी ठीक वही तीन उदाहरण की तरह ये भी पिछड़ा ही है, लेकिन बोलेंगे कुछ नहीं, चुप रहो, बोलो मत ने बीजेपी, नहीं मुकैम्बो नाराज हो जाएगा।
ठीक ठीक है, ठीक मनोज यादव रुकना होगा। ठीक है ठीक है, आगे ठीक है। आ, ये जो बात मनोज यादव कह रहे हैं उसमें मनोज यादव में अतिरंजना बहुत ज्यादा है।
अगर कहीं मुकैम्बो नाराज हो गया तो क्या होगा?
आ,
हम्म
उत्तर प्रदेश में यादवों का भला हो गया हो ऐसा नहीं हुआ, यादव इंपावर्ड हो गया हो ऐसा नहीं हुआ, सैफई इंपावर्ड हो गया ये सच है।
ये गलत बात है,
सैफई, अरे रुक जाओ भाई, अरे तो भाई अपनी बारी बता देना कि सही क्या, अभी तो रुकना ही पड़ेगा, ये व्यवस्था है मेरी, अभी तो रुकना ही पड़ेगा।
गलत बता रहे हैं आप। वेट करूंगा, रखते हैं
सैफई इंपावर्ड हो गया, जो बच्चा पच्चीस साल का हुआ उसको लाल बत्ती मिल गई, कोई ना कोई पद मिल गया। अब वो सब यादवों का इंपावरमेंट तो नहीं माना, अगर मानते भी कि सारे पिछड़ों का इंपावरमेंट हुआ तो ऐसी स्थिति नहीं आती। अगर मायावती जी ने सारे दलितों का भला किया होता तो उनका वोट बारह परसेंट तो नहीं रह जाता। ज्ञान दे रहे हो सब लोग। अगर अखिलेश यादव ने सारे पिछड़ों को लेके चले होते तो पिछड़ों का वोट तो इतना है उत्तर प्रदेश में कि वो दो हज़ार बारह में आखिरी चुनाव जीते थे, आज तेईस खत्म हो रहा है।
आप कहानी सुना रहे।
ऐसा नहीं होता ना।
अमिताभ जी कहाँ एक साथ काम
इसलिए बात करो जो आंकड़ों से पुष्ट हो, आंकड़ों से प्रमाणित हो जाए। हमारे मन की इच्छा से तो बात नहीं चलेगी, आंकड़े जिस पर गवाही देंगे ना वही बात मानेंगे ना। अब मायावती ये कहेंगे नहीं पूरे देश का दलित मेरे साथ है, हमारे पास तो आंकड़ा बारह परसेंट वोट है उनके पास कुल,
हमारी बात से ही डर गए। मैंने तो छोटे
तो पूरे देश के नेता कैसे हो जाएंगी मायावती? No, never.
नहीं दिया, मुझे अच्छा नहीं लगा। बी जे पी ने पिछड़ों के लिए दो काम कौन से किए बता दो भाई, या पूरा पैनल बता दे।
ठीक ठीक
वोट मिल रहा है जौआ भर भर के, ठीक है, काम क्या किया बताओ?
ठीक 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 ठीक, आगे बात आपकी।
एम्पावरमेंट करने के लिए कौन सा बी जे पी ने काम? आप गाओ गुण।
हाँ ठीक मनोज भाई, आगे बात आपकी। आ,
अनुप्रिया पटेल एंड हस्बैंड।
हम कई बार अपनी पराजय को स्वीकार जब नहीं कर पाते तो ऐसा बेढब तर्क भी गढ़ लेते हैं मनीष बाबू कि हमारे लड़के ने रात दिन पढ़ा वो फेल हो गया, पड़ोसी लड़का ने कुछ भी नहीं पढ़ा पास हो गया, चलो ठीक है आगे देखेंगे। ऐसा नहीं होता, एक एक आदमी वोट देता है। भारत जैसा चुनाव और दुनिया में कहां हो रहा है इतना ये व्यवस्थित चुनाव? हजारों जातियां हजारों वर्ग वोट करते हैं तब जनादेश निकलता है मित्र। और हम ये कह दें कि ना ना हम नहीं मानते, तो हमारे मानने ना मानने से चुनाव का परिणाम नावेद वैकल्पिक विषय तो होता नहीं है कि मानोगे कि नहीं मानोगे ना। ऐसा हो सकता कि कोई ये कह गया गुड्डू राइफल ला आज नहीं छोड़ेंगे कुर्सी, ऐसा तो भारत में कभी हो नहीं सकता।
दोस्तों इसे कहते हैं when you test your own medicine. जितनी ये रीजनल पार्टियां जाति का और धर्म का कार्ड खेलती रहीं, आज जब उनके साथ ये उल्टा हो रहा है तो उन्हें बुरा बुरा लग रहा है कि यादव सी एम क्यों बना दिया गया या इससे यादवों का क्या फ़ायदा होगा। बाकी उम्मीद है आपको वीडियो समझ जरूर आई होगी। अगर आप वीडियो को समझ गए हैं तो वीडियो को एक छोटा सा लाइक they दें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन तो ऑन कर ही दें। कल फिर मिलते हैं एक और डिबेट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम।